StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची आप लोगों का studyiq पर बेहद स्वागत करती हूँ। आज हम अपने environment and ecology current affair के वीडियो में टोटल सेवन टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें आपको एग्रीकल्चर, ज्योग्राफी एंड एनवायरनमेंट से रिलेटेड करंट अफेयर के टॉपिक्स मिल जाएंगे। तो आइए देखते हैं कि हमारे पास आज कौन-कौन से टॉपिक्स हैं। सभी टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, एक-एक टॉपिक को समझने की कोशिश कीजिएगा। कॉन्सेप्ट्स पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि आंकड़े तो आपको याद हो ही जाएंगे। तो हमारा आज का सबसे पहला टॉपिक है क्लाइमेट चेंज एंड फ्लड्स। तो आपको पता है रिसेंटली ग्रीस, लीबिया और चीन में हमने काफ़ी इंटेंस फ्लडिंग के केसेस देखे हैं। तो रिसर्चर्स ये लिंक इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज एंड फ्लडिंग में कितना एक डायरेक्ट रिलेशनशिप है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि आखिर क्लाइमेट चेंज की वजह से वो कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जो फ्लडिंग को कॉज कर सकते हैं। दूसरा हमारा टॉपिक है green nudge to tackle plastic pollution. तो ग्रीन नज को एक्चुअली समझना जितना इंपॉर्टेंट है उससे ज़्यादा यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट को हम समझेंगे जो कि कंज्यूमर बिहेवियर इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है। दरअसल कंज्यूमर्स का एक सर्टेन बिहेवियर होता है एंड इकोनॉमिक्स में उस बिहेवियर को इनकैश करने के लिए सर्टेन प्रैक्टिसेस को इम्प्लीमेंट किया जाता है और उसी बिहेवियर को इनकैश करते हुए आप कंज्यूमर के अंदर कुछ एनवायरनमेंट फ्रेंडली हैबिट्स को भी इंकलकेट कर सकते हैं। तो एक बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल के साथ हम इस टॉपिक को समझेंगे। ये मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एज अ केस स्टडी आप इसको अपनी मेंस आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं। थर्ड हमारा टॉपिक है पिंक डायमंड्स। तो डायमंड आपको पता है मोस्ट ऑफ द टाइम हम क्लियर कलर के देखते हैं, लेकिन अगर किसी डायमंड में कोई सर्टेन कलर है तो वो उसकी रेयरिटी को बढ़ा देता है, उसकी कीमत को बढ़ा देता है। तो दुनिया के जो सबसे रेयर डायमंड्स माने जाते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली भी होते हैं, वो है आपका red diamond, blue diamond and the pink diamond. तो यहाँ पर क्वेश्चन ये था कि ऐसी कौन सी प्रोसेस है, ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो इन डायमंड्स के अंदर ये पिंक कलर दे देता है। ये एक मिस्ट्री थी, फाइनली इस मिस्ट्री को सॉल्व कर दिया गया है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है ये बेसिकली हमारा सैंड माइनिंग और जो मरीन एनवायरनमेंट है इससे रिलेटेड है। तो आपको पता है कि, अ, दरअसल सैंड हमारे लिए एक बहुत ही क्रूशियल एलिमेंट है। हम इंफ्रास्ट्रक्चर में और बहुत सारे जो प्रोसेसेस हैं वहाँ पर सीमेंट को यूज़ करते हैं और सीमेंट का बेसिकली सोर्स आपका सैंड है। तो अगर आप मरीन इकोसिस्टम से सैंड को माइन करते हैं तो वहाँ के जो आप मरीन एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स देखते हैं उन पर इसका एक निगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, जो कोस्टल कम्युनिटीज़ हैं जो बेसिकली इस मरीन इकोसिस्टम के कोस्टल एरियाज़ में रह रहे हैं, जो कि क्लाइमेट चेंज की वजह से ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल हैं, उस पर भी जो है इनका एक नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलता है। इसको थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कस करके समझने का ट्राई करेंगे।
नेक्स्ट हमारा टॉपिक है biofuels. Now it is a important one. Last time हमने जो ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस था जिसको जी ट्वेंटी पर प्रधानमंत्री जी के द्वारा इनिशिएट किया गया है वो हमने समझा था। आज हम बायोफ्यूल्स के बारे में एक बेसिक इंट्रोडक्शन समझेंगे और अगर हो सका तो मैं बायोफ्यूल पर एक डिटेल्ड वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देन हमारा नेक्स्ट आता है एग्रो Ecology. तो इसको आप कॉन्सेप्ट ऑफ द वीक कह सकते हैं। तो एग्रो Ecology एक कॉन्सेप्ट है, टर्म है और हो सकता है यूपीएससी में इससे डायरेक्ट भी क्वेश्चन आ जाए या फिर मींस में अगेन एज अ सॉल्यूशन आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि इस बार जीएस पेपर वन में भी उन्होंने फूड एंड क्लाइमेट चेंज को लेकर एक क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो उस तरह के क्वेश्चंस में इस तरह का जो बेसिकली कंटेंट होता है वही आपको जो है आंसर के लिए अच्छा खासा कंटेंट यहाँ पर देता है। देन हमारा लास्ट यहाँ पर टॉपिक होगा वाटर शॉर्टेज इन इंडिया। तो जो हमारा सेंट्रल वाटर कमीशन है सी डब्ल्यू सी, उनकी एक रिपोर्ट आई है और रिपोर्ट में अच्छी बातें तो नहीं बोली गई हैं। तो भारत के अंदर वाटर क्राइसिस डीपन होता जा रहा है, ये हम पढ़ते जा रहे हैं, बट अब एक्चुअली में डेटा भी हमें इस तरह के एविडेंस देने लगा है कि वाटर क्राइसिस को लेकर अगर हमने समय रहते कुछ नहीं किया तो भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा सूखे की चपेट में आ सकता है। आइए वन बाय वन करके इन सारे आर्टिकल्स को समझते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। हमारा जो P2I बैच है ये बेसिकली हमारा ट्वेंटी सेकेंड ऑफ September से स्टार्ट हुआ था, मतलब एडमिशन इसमें स्टार्ट हो चुके थे और बैच में लगभग आप देखेंगे कि एडमिशन्स लगभग कंप्लीट हो चुके हैं। लेकिन अगर आप में से कुछ लोगों ने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो थर्टीएथ September को हमारे जो एडमिशन्स हैं वो क्लोज हो रहे हैं। तो अभी भी आपके पास चांस है, आप अभी भी क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। एंड डोंट वरी, आपकी जो भी क्लासेस रह गई हैं वो आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी, तो आपका कोई भी कंटेंट यहाँ पे जो है मिस नहीं होगा। तो P2I बैच में एडमिशन लेने के लिए या तो आप हमारी वेबसाइट पे जाके पेमेंट कर सकते हैं या फिर आप studyiq के एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रखिएगा फ़ोन में, वहाँ से भी जो है पेमेंट कर सकते हैं। एक मैक्सिमम डिस्काउंट का अवेल करने के लिए आपको यूज़ करना होगा फैकल्टी कोड प्राची लाइव। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक, तो जैसे कि आपने देखा होगा लीबिया में अभी फ्लड का एक इतना बड़ा न्यूज़ बन के सामने आया था। अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा लोगों की डेथ वहाँ पर जो है इसकी वजह से होगी। ग्रीस ने इससे पिछले हफ्ते ही जो है बेसिकली लीबिया से जस्ट वन वीक बिफोर जो है फ्लड को एक्सपीरियंस किया था। चाइना में भी सिमिलर टाइप के कंडीशंस देखे गए थे। तो रिसर्चर्स को ये सोचने पे मजबूर होना पड़ा है कि आखिर बदलता हुआ जो क्लाइमेट है उसका क्या एक डायरेक्ट रिलेशनशिप हो सकता है फ्लड के साथ। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि फ्लड क्या होता है। देखिए, जो सरफेस रन ऑफ वाटर है जो कि हमारे वाटर चैनल्स की कैरिंग कैपेसिटी से ज़्यादा हो चुका है, तो वो बेसिकली क्या है, ह्यूमन सेटलमेंट के अंदर आप कह सकते हैं एक तरीके से एंटर कर जाता है और सारी चीज़ों को जो है सबमर्ज वहाँ पे जो है कर देता है। तो एक फ्लडिंग का सिनेरियो है, राइट है। इसका मतलब जो हमारे रिवर्स हैं, जो हमारे वाटर चैनल्स हैं, अगर उनकी कैरिंग कैपेसिटी से ज़्यादा पानी उनके पास आया है तो वो पानी फ्लडिंग के रूप में जो है अर्बन सेटलमेंट्स के अंदर एंट्री ले लेता है, राइट है। दिस इज़ फ्लड, बेसिक है। अब देखो इस फ्लड को मोर इंटेंस क्या कर रहा है, इस फ्लडिंग की हमें इतनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी क्यों देखने को मिल रही है, इसको थोड़ा अंडरस्टैंड करते हैं। सबसे पहला तो देखिए मोर इंटेंस प्रेसिपिटेशन। देखिए जितनी ज़्यादा गर्मी होगी उतना ज़्यादा जो हमारे वाटर बॉडीज़ हैं उनसे इवेपोरेशन का रेट बढ़ेगा। जितना ज़्यादा इवेपोरेशन बढ़ेगा बाद में जाके उतनी ज़्यादा बारिश आपको देखने को मिलेगी। तो जलवायु परिवर्तन की वजह से कुछ सर्टेन एरिया में हमें ज़्यादा बारिश देखने को मिल रही है और कुछ सर्टेन एरिया में सूखा भी देखने के लिए मिल रहा है। तो अगर ज़्यादा बारिश कुछ हिस्सों में देखने को मिली है तो ये बहुत बेसिक है कि वहाँ की जो वाटर चैनल्स हैं, वहाँ की जो वाटर बॉडीज़ हैं, उनकी कैरिंग कैपेसिटी से ज़्यादा वाटर हमें वहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो बाद में ये फ्लडिंग के रूप में ही जो है बेसिकली एक डिज़ास्टर को क्रिएट करता है। जैसे मेरे पास दो आपके लिए एग्जाम्पल है। 2018 का केरला में जो फ्लड आया था, दरअसल वहाँ पर सिर्फ तीन दिनों के अंदर 400 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हो गई थी। सिमिलरली अगर हम बेसिकली यहाँ पर देखें कि अगर एक डिग्री सेल्सियस एवरेज टेम्परेचर के अंदर राइज होता है तो मान के चलेगा कि एटमॉस्फेयर में सेवन परसेंट मोर मॉइस्चर होता है। इसके दो रीज़न हैं। पहली बात तो ये समझिएगा, जो आपकी गर्म हवा होती है, जो वार्म एयर होती है, उसकी जो एक रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वो चेंज होती है और इसकी वजह से जो गर्म हवा है वो ज़्यादा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी रखती है। तो एक तो हवा के अंदर मॉइस्चर ज़्यादा हो जाएगा एंड इस मॉइस्चर के लिए हवा जो है इवेपोरेशन को भी ज़्यादा दर से करेगी, तो इस वजह से जो है बारिश आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी। इसके अलावा सी लेवल राइज, देखिए अगर सी का लेवल बढ़ता है तो जो पानी है वो स्टॉर्म सर्जेस के रूप में क्या है, जो आपके कोस्टल एरिया है, जो ह्यूमन सेटलमेंट है, वहाँ पर जो है बेसिकली एक तरीके से इंट्रूजन कर लेगा। तो ये भी एक फ्लडिंग का ही सिनेरियो यहाँ पे क्रिएट करता है। आसपास का जो भी एग्रीकल्चर आप कर रहे हो, कोस्टल एरिया का जो भी एरिया है, वहाँ पर इस फ्लडिंग की वजह से, इस सी लेवल राइज की वजह से इरोजन का प्रॉब्लम होता है। आपके जो फ्रेश वाटर बॉडीज़ होते हैं उसके अंदर सॉल्टी वाटर जो एंटर कर जाता है। तो ओवरऑल ये कोस्टल कम्युनिटीज़ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। एक यहाँ पे डाटा की बात करते हैं। देखो नोआ जो है उनकी 2022 में एक रिपोर्ट आई थी जिसमें ये बताया गया था कि 1880 के बाद से जो हमारा बेसिकली एक ग्लोबल मीन सी लेवल है वो 21 से 24 सेंटीमीटर राइज कर चुका है। ये काफ़ी ज़्यादा है। तो ये डाटा हमें ये बताता है कि जैसे जैसे हमारा जो प्लानट है वो वार्म हो रहा है तो जो हमारा वाटर है उसका भी लेवल बढ़ रहा है। इसके भी पीछे दो कारण होते हैं।
पहला आपका सी लेवल राइज क्यों हो रहा है? क्योंकि बेसिकली थर्मल एक्सपेंशन जो है यहाँ पर सी वाटर का होता है। दूसरा रीज़न ये है कि जो ज़्यादा गर्मी की वजह से आपके ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं तो पानी फाइनली रन ऑफ के रूप में आता है एंड सी के अंदर जो है बेसिकली आप कह सकते हैं एड ऑन हो जाता है, तो सी लेवल राइज होता है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे high frequency in the intensity of the tropical cyclones. देखिए रिसर्च में ये साबित हो चुका है कि भारत में जैसे जैसे जो बंगाल की खाड़ी है, जो अरब सागर है, इनके अंदर वार्मिंग का इफेक्ट देखा जा रहा है, वैसे वैसे मोर इंटेंस और मोर फ्रिक्वेंट साइक्लोन जो है इस एरिया में आ रहे हैं। जैसे आप देखोगे एक स्टडी पब्लिश हुई थी जर्नल नेचर के अंदर, क्लाइमेट चेंज इन 2020, उसमें ये बताया गया था कि बेसिकली अगर आप 1970s के बाद से देखें तो जो बे ऑफ बंगाल है उसके अंदर जो बेसिकली हायर कैटेगरी वाले साइक्लोन्स थे, कैटेगरी 4 एंड कैटेगरी 5, उसमें 50% का इंक्रीमेंट देखा गया है। ज़्यादा गर्म पानी यानी कि जो लेटेंट हीट है वो ज़्यादा मिलती है और जो मॉइस्चर है वो बेसिकली साइक्लोन को एक पावर देता है, एक फ्यूल देता है और उसकी वजह से साइक्लोन ज़्यादा इंटेंस भी होते हैं और ज़्यादा फ्रिक्वेंट भी देखने को मिलते हैं। ज्योग्राफी में जब आप साइक्लोन पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो वार्म ओशन होता है वो एक सूटेबल कंडीशन पैदा करता है साइक्लोन्स के ओरिजिन के लिए, राइट है। देन इसके बाद देखिए ग्लेशियल लेक आउटब्रस्ट। गर्मी है, क्लाइमेट चेंज है, तो आपका जो ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट होते हैं। जब आपका बर्फ़ मेल्ट होता है, अगर एक सर्टेन तरह का वहाँ पे आपको एक लैंडफॉर्म देखने के लिए मिलता है तो वहाँ पे लेक्स क्रिएट हो जाते हैं। वो जो मेल्ट वाटर है वो उस डिप्रेशन में जो है भर जाता है। अब अगर पानी और ज़्यादा मेल्ट हो रहा है और लेक की कैपेसिटी से ज़्यादा हो गया तो कई बार वो लेक आउटब्रस्ट हो जाती है। इसी को ग्लेशियल लेक आउटब्रस्ट भी कहते हैं। उत्तराखंड में ये डिज़ास्टर देखा गया था। तो उसकी वजह से जो सारा पानी है वो फिर माउंटेन्स के फुटहिल पर जो सेटलमेंट्स हैं वहाँ पर फ्लड के रूप में अचानक से एक सडन फ्लड के रूप में देखने को मिलता है। देन स्लो मूविंग स्टॉर्म्स, ये थोड़ा सा आपको डिफरेंट कॉन्सेप्ट लगेगा, इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। देखो यहाँ पे ये बताया गया है कि जो पोल्स हैं वहाँ पर अगर टेम्परेचर आपका राइज हो रहा है तो जो बेसिकली मिड लैटिट्यूड स्टॉर्म्स आते हैं वो काफ़ी स्लो हो गए, यानी कि वो एक पर्टिकुलर प्लेस पर ज़्यादा टाइम तक रहते हैं, उनका जो मूवमेंट है वो यहाँ पे स्लो हो गया है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि स्पेसिफिक प्लेस पर इंटेंस रेनफॉल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे जैसे स्टॉर्म्स एक मूवमेंट करता जाएगा तो रेनफॉल भी उसके साथ मूवमेंट कर रहा है, बट अगर वो एक प्लेस पर सर्टेन टाइम के लिए रुक जाएगा तो उस स्पेसिफिक टाइम के लिए वहाँ पर एक रेनफॉल का जो आप देखोगे आपको टाइम पीरियड वो ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो रिसर्चर्स को ये कहने पर मजबूर करते हैं कि क्लाइमेट चेंज की वजह से जो फ्लडिंग है वो एक्चुअली में ज़्यादा सीवियर हो रही है। अब देखो एक बात आती है urban flooding, it's a different concept, right है, क्योंकि अर्बन फ्लडिंग के लिए जो फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो थोड़े से डिफरेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे अचानक से जो है पानी आपका अर्बन सेटलमेंट्स के अंदर इंट्रूड कर जाता है। अब देखो अर्बन फ्लडिंग का भी जो रिस्क है वो क्लाइमेट चेंज की वजह से इंक्रीज हो रहा है। उसका रीज़न क्या है? एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़। जैसे पहली बात तो आप ये देखिए कि जो आपका अर्बन सेटलमेंट्स है वहाँ पे आप मोर कंक्रीट यूज़ करते हो और कंक्रीट जो है पोरस नहीं होता है, यानी कि वाटर को वो सोख नहीं सकता है। तो इस वजह से जो ज़्यादा वाटर है वो आपको सरफेस रन ऑफ के रूप में देखने के लिए मिलता है। दूसरा, लैंड यूज़ चेंज। आप देखोगे कि जो अर्बन एरियाज़ के अंदर आपके वेटलैंड्स थे, जो छोटे बड़े लेक्स थे, उनको क्या है वापस से फिल कर कर हम उनका एक लैंड यूज़ चेंज कर दे रहे हैं, या तो वहाँ पे एग्रीकल्चर को प्रमोट कर रहे हैं या वहाँ पर कुछ तरह के इंडस्ट्रियल जो आप कह सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको क्रिएट कर रहे हैं। तो देखिए, अगर हम बात करें चेन्नई में जो फ्लड आई थी तो बताया गया था कि 2015 वाली फ्लड का एक मेजर रीज़न ये था जो वहाँ पे लैंड यूज़ चेंज हुआ है, या कि यानी कि जो वहाँ के, अ, वेटलैंड्स थे उनका इतना ज़्यादा इंक्रोचमेंट हो चुका था कि जो बारिश का पानी है उसको एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी उनमें बची ही नहीं थी। साथ ही आप देखेंगे कि अर्बन एरिया में अर्बन हीट आइलैंड इफेक्ट दिखाई देता है। एक वार्म एयर का पैकेट जो है वो अर्बन एरिया के ऊपर, अ, स्टेबल हो जाता है, उसकी वजह से जो है वहाँ पे प्रेसिपिटेशन इंक्रीज हो सकता है। सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं, बहुत ज़्यादा लोग यानी कि बहुत हायर डेंसिटी एक स्पेसिफिक एरिया में रह रही है तो कोई भी डिजास्टर आएगा तो मोर नंबर ऑफ जो आपकी पॉपुलेशन है उसको हार्म करेगा। एंड then साथ, साथ में लिमिटेड ग्रीन स्पेस, अगर ग्रीन स्पेस होता है तो वो एक कूलिंग इफेक्ट को जनरेट करता है, लेकिन अगर ग्रीन स्पेस लिमिटेड है तो वो जो वार्मिंग इफेक्ट है वो आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। दीज आर द फैक्टर्स जो अर्बन फ्लडिंग के रिस्क को और ज़्यादा बढ़ाते हैं। Now what are the solutions? क्या हमें कुछ ऐसी केस स्टडीज़ दिखाई देती हैं जो सॉल्यूशंस को लेके काम करें, उनके रिजल्ट्स आते हैं? Yes, we have four examples, यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहली बात तो मैंने बताया अर्बन सेटलमेंट्स जो हैं वहाँ पर ग्रीन कवर लेस है, तो उसका सॉल्यूशन क्या होगा? आप अपना जो ग्रीन कवर है उसको इंक्रीज कीजिए, इससे कूलिंग इफेक्ट जनरेट होगा, जो हीट आइलैंड इफेक्ट्स होते हैं वो यहाँ पे कम देखने के लिए मिलेंगे। तो आप देखोगे जो टोरंटो और मॉन्ट्रियल्स हैं वहाँ पर उन सिटीज़ में जो ग्रीन कवर है उनको काफ़ी सिग्निफिकेंटली जो है इंक्रीज़ किया गया है, वहाँ पे पॉजिटिव इम्पैक्ट्स इसके देखने के लिए मिले हैं। सेकेंड है आपकी कम्युनिटी गार्डन्स। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, कम्युनिटी के द्वारा और बनाए गए, कम्युनिटी के द्वारा मैनेज किए गए कुछ कम्युनिटी गार्डन्स आप बना सकते हो, जो बेसिकली ड्रेसडन है, वहाँ पर आपको इस तरह का एक इनिशिएटिव देखने को मिल जाएगा। देन ग्रीनिंग रूफटॉप्स। हो सकता है कि अर्बन एरिया में स्पेस नहीं बचा है कि आप पार्क्स बनाएं, गार्डन्स बनाएं, बट जो छत है, जो रूफ है, उस पर तो रूफटॉप गार्डन्स बनाए जा सकते हैं एंड वो उस बिल्डिंग के लिए भी कूल इफेक्ट को बेसिकली जनरेट करेगा ना आसपास के एरिया में। जब सारी छतें ग्रीन होगी, it's like a green rooftop right है सिटी का, तो ये काफ़ी बेहतर हो सकता है। आप देखोगे कि जो शिकागो है वहाँ पर इस तरह की इनिशिएटिव को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। एंड देन आता है आपके स्पॉन्ज सिटीज़, यानी कि आप इस तरह के मटेरियल को यूज़ कीजिए जो परमेबल हो, जिसमें पोर्स हो, जो वाटर को एब्जॉर्ब कर सके।
चीन में जो है स्पॉन्ज सिटीज़ जो है पर्टिकुलरली ऐसे बनाए जा रहे हैं और वहाँ पर कहा जा रहा है कि 2030 तक वो अपने मोस्टली अर्बन जो एरियाज़ हैं उसको इस स्पॉन्ज सिटीज़ में जो है कन्वर्ट करने का एक टारगेट रख रहे हैं। तो इंडिया भी इस तरह के जो इनिशिएटिव्स हैं उनको एक वाइड स्प्रेड लेवल पर जो अपने यहाँ पर लागू कर सकता है, ताकि जो फ्लडिंग की सिचुएशन भारत में देखने को मिलती है, खासकर चेन्नई केरल के एग्जाम्पल से हमें ये देखने को पता चलता है कि अर्बन फ्लडिंग आने वाले टाइम में एक डिज़ास्टर जो है भारत के लिए हैवॉक क्रिएट कर सकता है, क्योस क्रिएट कर सकता है। तो हमें कुछ सॉल्यूशंस पे बात करनी होगी। तो ये कुछ सॉल्यूशंस हैं जिनको आप जो अपने आंसर राइटिंग में भी लिख सकते हैं। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, ग्रीननेस। तो अभी एक स्टडी ने कंफर्म किया है कि चाइना में एक फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म था, उन्होंने क्या कर दिया कि जो बेसिकली, अ, नो डिस्पोजेबल कटलरी इस ऑप्शन को बाय डिफ़ॉल्ट कर दिया। अगर आप देखोगे जब आप फूड ऑर्डर करते हो तो साथ में जो डिस्पोजेबल प्लेट स्पून्स वगैरह होते हैं वो आते हैं, and if you want to तो आप उससे ऑप्ट आउट कर सकते हो, लेकिन वो डिफ़ॉल्ट नहीं होता है। आप कॉन्शियसली ऑप्ट आउट करना चाहे तो फिर आपके पास ये सारी चीज़ें जो है नहीं आती है। चाइना में इसको बाय डिफ़ॉल्ट किया गया, यानी कि अब आपको अगर मंगाना है तो क्लिक करना पड़ेगा। और इसका ये फ़ायदा दिखाई दिया कि basically majority of the consumers ने जो डिस्पोजेबल कटलरी थी उससे ऑप्ट आउट रहना प्रेफर किया। और यहाँ पर देखिए 648% इंक्रीज जो है दिखाई दिया जो नॉन जो है डिस्पोजेबल कटलरी वाले ऑर्डर्स थे। तो ये हमें ये दिखाता है कि अगर कंज्यूमर्स के बिहेवियर्स को in a positive way certain approaches certain strategies के साथ इनकैश किया जाए तो हम उनसे जो है बेटर रिजल्ट्स को निकाल सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा बेसिक पढ़ाना चाहूँगी। देखिए इकोनॉमिक्स में कंज्यूमर बिहेवियर को लेकर आप एक टॉपिक पढ़ते हैं। इसमें ये कहा जाता है कि जो कंज्यूमर होते हैं ना उनके सर्टेन बाइसेस होते हैं, ठीक है, और उन बाइसेस के अकॉर्डिंगली वो अपने शॉपिंग डिसीजन जो है बेसिकली लेते हैं। जैसे अगर आप सीसीडी के पास जाएंगे या कोई भी अच्छा सा कैफेटेरिया आप उसके पास जाएंगे तो बहुत अच्छी वहाँ से जो है कॉफ़ी की एक, आप कह सकते हैं फ्रेगनेंस आती है, मतलब वो इतनी बेहतर होती है कि आपका जो माइंड है वो क्विकली जो है इसको रिकॉग्नाइज करता है and you just want to have a good cup of coffee, right. तो ये स्प्रे जानबूझकर किया गया है, एक नॉन कोहर्सिव आप कह सकते हैं मेथड है उस कैफेटेरिया का कि जब आप उनके सामने से गुजरें तो आपके माइंड को बस एक रियलाइज हो कॉफ़ी का स्मेल एंड वो एक अर्ज आपके अंदर आ जाए और मोस्ट ऑफ द टाइम आप कॉफ़ी पीने चले जाते हैं, राइट। होता है ना किसी फूड की अच्छे से खुशबू आती है तो हम जो है एकदम उस खाने को मिस करने लगते हैं। This is one of the simplest example. इसी तरीके से अगर आप ऐसे स्ट्रेटजीज अप्रोचेस को बेसिकली परस्यू करते हो जो नॉन कोहर्सिव है, जिसमें आप कंज्यूमर को फोर्स नहीं कर रहे हो, जो हार्मफुल नहीं है कंज्यूमर के लिए, आप कंज्यूमर को यहाँ पे मैनिपुलेट नहीं कर रहे हो, बस आपने उनके लिए कुछ चीज़ों को इस तरीके से डिज़ाइन कर दिया है कि जब कंज्यूमर डिसीजन लेगा, राइट है, तो वो शायद मोर एनवायरनमेंट फ्रेंडली लेगा, ठीक है। ये सारी यहाँ पर चीज़ें, जैसे हो सकता है कि जब आप मॉल में शॉपिंग करने के लिए जाएं तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको वहाँ पे जो प्लास्टिक के बैग्स हैं वो ना दिए जाएं, ठीक है। तो आप देखेंगे सर्टीन टाइम के बाद जो कंज्यूमर है वो अपने बैग्स जो है लेकर आने शुरू हो जाएंगे, बट हम बाय डिफ़ॉल्ट अगर उनको बैग्स देते हैं तो फिर वो हैबिट में नहीं आ पाता, राइट है। तो हमें कुछ चेंजेस यहाँ पे करने होंगे। तो अगर ग्रीन नजेस ये हम वर्ड यूज़ कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नॉन कोहर्सिव इंटरवेंशंस हैं जो इस तरीके से डिज़ाइन किए जाते हैं कि जो इंडिविजुअल्स हैं वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली जो है यहाँ पर एक डिसीज़न ले, ठीक है, उनके अंदर मोर इन्वायरमेंट फ्रेंडली हैबिट्स जो हैं इनकलकेट हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे बिहेवियर जो इकोनॉमिक्स होता है उसको टारगेट करके इनको डिज़ाइन किया जाता है। ग्रीन नजेस का बेसिकली यहाँ पर पर्पस क्या है, एक तो सिंगल यूज़ प्लास्टिक को कम करना है, राइट है। इसके अलावा जो सस्टेनेबल बिहेवियर है हम उसको प्रमोट करें, और ये कहीं ना कहीं जो इंडिया का लाइफ इनिशिएटिव है, life style for the environment, ये इसके साथ मैच करता है। जो रेगुलेशंस हैं उनके साथ कंपाइल करें, जैसे कि आपको पता है कि प्लास्टिक को ख़त्म करने में कानून नहीं है, ऐसा नहीं है, कानूनों के साथ कितना कंप्लाई हम कर रहे हैं, है ना, कितना कंप्लायंस देखने के लिए मिल रहा है, ये एक प्रॉब्लम है। साथ में देखोगे जो हमारे नेशनल सस्टेनेबिलिटी गोल्स हैं उनको भी बेसिकली हम और बेहतर तरीके से यहाँ पे अचीव कर पाएंगे। Okay, now the question is कि इंडिया के पास ऐसा कुछ इनिशिएटिव है? तो ये जोमेटो की तरफ से एक रिपोर्ट आई थी कि उन्होंने बेसिकली इंडिया के अंदर जब नो कटलरी वाला एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया था, तो यहाँ पे आप देखोगे कि जो पांच ऑर्डर उनको मिलते हैं उसमें से तीन जो कंज्यूमर है वो प्रेफर करते हैं ऑप्ट आउट करना। तो अगर आपने चॉइस दी है तो कंज्यूमर अगर वेल अवेयर है तो वो सच में एक ज़्यादा बेटर और गुड इन्फॉर्म्ड डिसीज़न लेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे एक अच्छा सा टॉपिक है। नेक्स्ट की बात करते हैं पिंक डायमंड्स। तो देखो रिसर्चर्स ने उस मिस्ट्री को अनकवर कर दिया है जिसकी वजह से जो है पिंक डायमंड्स का फॉर्मेशन होता है। एक प्रोसेस, एक जियोलॉजिकल प्रोसेस है। तो स्टडी क्या कहती है, देखो अगर हम डायमंड्स की बात करें तो carbon is the main ingredient, right है। तो यहाँ पे देखोगे कि बेसिकली पहली बात तो स्टडी में ये बताया गया है कि जो पिंक डायमंड्स हैं वो मेजोरिटी ऑफ the time जो आगले माइंस हैं, ठीक है जी, वहाँ से जो है हमें देखने को मिलते हैं। और ये जो आगले माइंस हैं इनका जो आप कह सकते हो फॉर्मेशन हुआ था वो 1.3 बिलियन ईयर एगो हुआ था, राइट है। काफ़ी पुराने टाइम पे इनको देखा गया था। देखो हुआ क्या था, एक टेक्टोनिक इवेंट जो है इस टाइम पर हुआ था, करीब 1.3 से आप 1 बिलियन ईयर एगो की बात करें। और ये जो प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट है उसमें काफ़ी सारे जो आपके टेक्टोनिक प्लेट्स थे, नॉट वन नॉट टू, आपके जो काफ़ी सारे प्लेट टेक्टोनिक्स थे और उनका बेसिकली क्या एक मूवमेंट, एक कोलिजन जो है यहाँ पे देखा गया था, और इसको बेसिकली ग्रीन वैली ऑर्गेनिक के यहाँ पर कहते हैं, ठीक है जी। एरा की बात करें तो आपका पेट्रोजोइक एक ये एरा था, नॉट इंपॉर्टेंट, उसको नहीं भी याद करेंगे चलेगा।
तो बेसिकली हुआ क्या, इन प्लेट्स के कॉलिशन की वजह से कुछ ऐसे माउंटेन रेंजेस का जो है एक फॉर्मेशन हुआ, कुछ ऐसे सिग्निफिकेंट जियोलॉजिकल चेंजेस हुए अर्थ के क्रस्ट में कि बेसिकली इन डायमंड्स के बनने के लिए जो एक नेसेसरी कंडीशंस होते थे वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर बन गए और इसीलिए यहाँ पर जो यगल्ले माइंस मिलती हैं यहाँ पे आपको पिंक डायमंड्स दिखाई देते हैं। तो दैट मीन्स करीब 1.3 बिलियन ईयर एगो जो भी चेंजेस हुए थे उनके बलबूते आज ये पिंक डायमंड्स हैं, ये हमें एक ज्वेल के रूप में दिखाई देते हैं। अब यहाँ पे एक प्लेट टेक्टोनिक एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हो जाता है, ज्योग्राफी में आप इसको डिटेल से पढ़ सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है, पहले डायमंड्स के बारे में थोड़ा बेसिक समझते हैं। देखो डायमंड काफ़ी हार्ड होता है, क्लियर होता है एंड डायमंड का बेसिकली जो प्राइस है वो डिपेंड करता है कुछ सी पर। सी मतलब उसका कट कैसा है, सी मतलब कितने कैरेट का है, सी मतलब वो कितना क्लियर है। तो ये सारी चीज़ों के बेस पर एक डायमंड का जो प्राइस है वो डिसाइड होता है, राइट है। अब देखो डायमंड कार्बन का एक कंपाउंड है और जो कई बिलियंस ऑफ ईयर्स में प्रेशर और हीट के जब स्पेसिफिक कंडीशंस बनते हैं तो जो हमारा पहले मेंटल है उस मेंटल में एक सर्टेन जो डेप्थ है वहाँ पर जाकर जो है फॉर्म होते हैं। आपको पता है कि जो हमारा अर्थ है उसको हम तीन लेयर में जो है डिवाइड करते हैं। एक आपका कोर है, आपका मेंटल है एंड आपका बेसिकली क्रस्ट है। कोर भी अगेन दो आपका बेसिकली होता है पार्ट में, आउटर एंड आपका इनर। हालांकि मेंटल को भी अपर एंड लोअर मेंटल में डिवाइड किया जाता है। देन आपका एस्थेनोस्फीयर आता है एंड देन आपका क्रस्ट आता है एंड फिर आपका जो अपर मेंटल का अपर पार्ट है जो आपका क्रस्ट होता है उसको मिला के लिथोस्फीयर बनता है। ज्योग्राफी में आप इसको पढ़ेंगे। तो कहने की बात यह है जो आपका ये मेंटल है इसमें एक सर्टेन डेप्थ पर जाकर एक स्पेसिफिक प्रेशर और हीट की वजह से जो डायमंड्स है उनका फॉर्मेशन होता है। अब पिंक डायमंड्स की बात करते हैं, हाईली एक्सपेंसिव होते हैं, काफ़ी ज़्यादा रेयर हैं। मैंने बताया कि ज़्यादातर डायमंड्स आपके क्लियर होते हैं, तो अगर ब्लू कलर का डायमंड है, रेड कलर का डायमंड है तो वो बहुत रेयर है एंड पिंक कलर का डायमंड इस रेयरिटी में थर्ड नंबर पर जो है बेसिकली आता है। तो अगर आप देखोगे 90% जो पिंक स्टोन्स हमें मिलते हैं वो बेसिकली जो ऑस्ट्रेलिया है वहाँ से मिलते हैं, बाकी के 10% ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, इंडिया से भी मिलता है, रशिया एंड आपका कनाडा। कुछ इस तरह के जो है खूबसूरत से डायमंड दिखाई देते हैं। Okay, now come to the process कि प्रोसेस किस तरीके से काम करती है। पहला है कार्बन फॉर्मेशन का। तो देखो जो डायमंड है उसके अंदर जो कार्बन एटम है उनको एक इंटेंस प्रेशर और जो हीट है वो काफ़ी डीप इनटू द अर्थ जो है फील होती है। करीब हम 150 किलोमीटर जो है बेसिकली इतनी डेप्थ की यहाँ पर बात कर रहे हैं। इतनी डेप्थ पर ये जो कार्बन के एटम्स होते हैं ये अपने आप को ना अरेंज करते हैं एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर में।
जिसको बोलते हैं लेटिस स्ट्रक्चर। जैसे यहाँ पे अगर आप देख पाओगे तो जो कार्बन्स के एटम्स हैं, आप या अगर किसी भी आप बेसिकली, अ, मटेरियल की बात कर रहे हैं, अगर उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं, एटम्स हैं, उसके अंदर जो आयंस हैं, वो अगर अपने आप को एक थ्री डायमेंशनल इस तरह के एक सिमेट्रिक स्ट्रक्चर के अंदर अरेंज कर लेते हैं तो आप कह सकते हैं कि एक लेटिस स्ट्रक्चर है। ठीक है, मॉलिक्यूल्स ने क्या है अपने आप को इस तरीके से अरेंज कर लिया है। ये अरेंजमेंट ही बेसिकली डायमंड के अंदर इन स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स को लेकर आती है। प्रेशर की बात करते हैं, देखो डायमंड एक हाई प्रेशर में बनता है, वी नो। पिंक डायमंड के लिए एक बहुत स्पेसिफिक प्रेशर चाहिए होता है। अगर बेसिकली इससे ज़्यादा हो जाएगा तो कलर शायद ब्राउन हो जाएगा, कम रह जाएगा तो शायद कलर वाइट रह जाएगा। एक स्पेसिफिक प्रेशर चाहिए होता है, उतना अगर मिलता है तो जो इस कार्बन का ये लेटेस्ट स्ट्रक्चर है इसके अंदर कुछ ऐसा डिसफॉर्मेशन, कुछ ऐसा डिफॉर्मेशन या डिस्टॉर्शन देखने को मिलता है कि वो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ को अब्जॉर्ब करता है एंड रिफ्लेक्ट होती है। तो उस वजह से हमें जो कलर है वो पर्टिकुलर वेवलेंथ की वजह से वो पिंक दिखाई देता है। It's all about the lattice structure. ठीक है, तो अगर आप देखोगे इस तरह के जो रॉक्स आपको वोल्केनिक बेसिकली इरप्शन से दिखाई देते हैं उनमें जो है आपको ये डायमंड्स देखने के लिए मिल जाएंगे। इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, राइट अमाउंट ऑफ प्रेशर हमें जो है यहाँ पर चाहिए होता है। तो अगर बहुत लो है तो क्लियर रह जाएगा, ज़्यादा है तो ब्राउन हो जाएगा। अब इसके बाद देखोगे किस तरह के वॉल्केनिक रॉक में आपके पिंक डायमंड मिलते हैं। Now this is important fact, याद रख लीजिएगा। आपके बेसिकली जो किम्बरलाइट्स होते हैं या फिर आप बेसिकली यहाँ पे कह सकते हैं जो आपके लैम्प्राइट्स हैं। तो अगर आप देखोगे जो वॉल्केनिक इरप्शन होता है ना, तो मेंटल से इस तरह से एक पाइप ऊपर आ रहा होता है एंड इससे जो है आपका मैग्मा बाहर निकलता है। तो इस पाइप से ना आपके बहुत सारे रॉक, डेब्रिस, ऐश, गैसेस भी बाहर निकल कर आते हैं। इसी से जो आपके किम्बरलाइट रॉक्स बाहर निकल कर आते हैं इस तरह के, इनमें जो है आपके डायमंड्स यहाँ पर रहते हैं। इसको प्लीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, इजी टॉपिक था, मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट वन पर, सैंड माइनिंग। तो यहाँ पे देखो आपका जो मरीन सैंड वॉच है इनकी तरफ से एक बेसिकली स्टडी आई है और इन्होंने ये कहा है कि जो हमारा बेसिकली रेजिंग इंडस्ट्री है उनकी तरफ से करीब सिक्स मिलियन टन जो है सी से हर साल एक्सट्रैक्ट किया जाता है, है ना। ये आपकी जो ड्रेजिंग इंडस्ट्री होती है वो इंडस्ट्रीज़ हैं जो आपके सैंड को, रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। ओके, इससे पहले यूएनईपी की दो हज़ार बाईस में एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बताया गया था कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो लगभग forty to fifty billion metric ton जो सैंड है, आपके ग्रेवल्स है, क्रॉस स्टोन्स हैं, इन सबको बेसिकली क्या एक्सट्रैक्ट कर रही है और इसका एक हमारे ग्लोबल एनवायरनमेंट पर, खासकर ओशियंस पर एक आप कह सकते हैं निगेटिव इम्पैक्ट दिखाई दे रहा है।
तो देखो, जब आप सैंड को मरीन इन्वायरमेंट से एक्सट्रैक्ट करते हैं तो आपका जो मरीन बायोडाइवर्सिटी है वो डिस्टर्ब होता है, क्योंकि पानी के अंदर आप क्या कर रहे हो, चीज़ों को जो पुल ऑफ कर रहे हो तो आसपास का पूरा इकोसिस्टम डिस्टर्ब होगा, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स मर जाते हैं और पानी के अंदर जो टेम्परेचर का बेसिकली सैलिनिटी का एक बैलेंस होता है, जो आपका थर्मोक्लाइन बनता है, इसके अलावा बेसिकली आप देखोगे कि ये सारा डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। और टर्बिडिटी बेसिकली अगर वाटर के अंदर चेंज हो जाएगी, जब आप सैंड एक्सट्रैक्ट कर रहे हो तो वो सैंड वाटर में घुलता भी है, तो कई बार क्या होता है, जो सन है उसकी जो रेस है वो पानी के अंदर पेनिट्रेट नहीं कर पाती, क्योंकि वो जो पार्टिकल्स पानी के अंदर हैं उसको रिफ्लेक्ट बैक करते हैं, तो प्रॉपर फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, वो नहीं होगा तो पूरा फूड चेन डिस्टर्ब हो जाएगा। इसीलिए जो मरीन बायोडाइवर्सिटी है, जो आपका एक इकोसिस्टम है, वो रिस्क पे रहता है इस माइनिंग की वजह से। साथ में जो कोस्टल कम्युनिटीज़ हैं जो पहले से ही क्लाइमेट चेंज की वजह से सी लेवल राइज को बेसिकली एक्सपीरियंस कर रहे हैं, वो और ज़्यादा वल्नरेबल हो जाते हैं, क्योंकि सैंड माइनिंग कोस्टल इरोजन को और ज़्यादा एग्रीवेट करता है और ज़्यादा बढ़ाता है। इसके अलावा अगर आप देखोगे जो नॉर्थ सी है, साउथ ईस्ट एशिया है, east coast of United State है, वहाँ पर जो हॉट स्पॉट्स हैं वहाँ पर सैंड माइनिंग हो रही है। Again a very actually concern वाला पॉइंट, क्योंकि जो हॉट स्पॉट्स होते हैं वो हमारे बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। अब यहाँ पे देखो बताया है कि जो सैंड है उसको बहुत सारे पर्पज़ के लिए आप एक्सट्रैक्ट करते हो, सीमेंट या कॉन्क्रीट बनाने के लिए, बिल्डिंग, रोड्स, राइट है, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह के लिए। लेकिन देखो सैंड माइनिंग के ड्यूल आपको जो है यहाँ पर रिजल्ट्स दिखाई देंगे। जो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम होता है सैंड माइनिंग की वजह से आपका जो कोस्टल इरोजन है वो दिखाई देता है, लेकिन कई बार क्या होता है जो आपका बेसिकली कोस्ट लाइन है उसको वापस से रिक्लेम करने के लिए, इरोडेड कोस्टल लाइन को वापस से ठीक करने के लिए भी ओशियन से जो है सैंड को निकाला जाता है उस कोस्टल एरिया पे डिपॉजिट किया जाता है। तो मे बी आपने उस कोस्टल एरिया को तो ठीक कर लिया, बट जो मरीन इकोसिस्टम है अगेन वो तो यहाँ पर रिस्क में है। तो इसीलिए कुछ कंट्रोवर्शियल से इशू बनता है, आपको इसके बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। वैसे भी सैंड के ऊपर यूपीएससी ने प्रीलिम्स में एक दो बार क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है। आपको बस इतना एक आइडिया होना चाहिए कि सैंड माइनिंग के क्या-क्या नेगेटिव इम्पैक्ट दिखाई देते हैं, हमने डिस्कस कर लिया। और दूसरा, सैंड को हम कई बार कोस्टल डिपोजिशन के लिए भी यूज़ करते हैं, तो इसका पॉजिटिव बेसिकली आपको साइड में पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अपने next topic, the important one, biofuels. तो जी ट्वेंटी, अ, इनिशिएटिव था, ग्लोबल बायोफ्यूल्स अलायंस को जो है स्टार्ट कर दिया गया है। तो बायोफ्यूल्स काफ़ी ज़्यादा अब एक हॉट टॉपिक बन चुके हैं। बायोफ्यूल होते क्या हैं? तो देखो इंटरनेशनल जो एनर्जी एजेंसी है उनकी तरफ से डिफाइन किया गया है कि लिक्विड फ्यूल जिसको हमने बायोमास से बनाया हो, आपके वुड चिप्स हो सकते हैं, आपके सर्टेन टाइप के क्रॉप्स हो सकते हैं, सर्टेन टाइप के आपके ग्रासेस हो सकते हैं, राइट है। अ, तो जो भी आपका बायोमास है, राइट है, जो आपका ऑर्गेनिक मटेरियल है, ये इससे आपने जिस लिक्विड फ्यूल को डराइव किया है और जो कि रिप्लेस कर देता है आपके फॉसिल फ्यूल को, जैसे कि गैसोलीन है, डीजल है, तो इसको जो है हम बायोफ्यूल बोलते हैं। वर्ड फ्यूल के सामने बायो लगाई इसलिए है क्योंकि बायोमास को हम यहाँ पे एज अ सोर्स जो है यूज़ कर रहे हैं। अब देखिए <clears throat> example bio ethanol, biodiesel, biogas, ठीक है। बायो एथेनॉल की मिक्सिंग पेट्रोल में होती है, बायोडीजल की मिक्सिंग डीजल में होती है, नेम से पता चल रहा है, एंड आपका गैसोलीन, सॉरी बायोगैस। फिर की ड्राइवर्स की बात करें, देखो हम बायोफ्यूल्स की तरफ ज़्यादा इंटरेस्टेड क्यों हैं। पहली बात तो जो क्रूड ऑयल है उसके प्राइस काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट रहते हैं, जियोपॉलिटिक्स की वजह से भी काफ़ी सारा जो है आपको देखने को कई बार ट्रेड पर प्रेशर मिल जाएगा। साथ में green house gas emission interlinked है। इसके अलावा आप देखोगे कि एग्रीकल्चर इनकम डाइवर्सिफिकेशन हमें करना है, जो हमारे किसान हैं उनकी इनकम को डबल करने का जो ऑब्जेक्टिव वो इंडिया में रखा गया है। तो किसानों की इनकम किसी एक सोर्स से ही ना आए कि उन्होंने फूड क्रॉप्स को कल्टीवेट किया है, कुछ आपके कमर्शियल प्लांटेशन उनको कल्टीवेट किया है, बल्कि कुछ उनको अदर जो है बेसिकली यहाँ पे ऑप्शंस भी मिलने चाहिए। अगर हम बायोफ्यूल्स की कैटेगरी की बात करें तो आपने किस तरह के सोर्स का यूज़ करके बायोफ्यूल बनाया है उसके बेस पर इसको चार कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहला होता है जनरेशन वन, यहाँ पे फूड क्रॉप्स को यूज़ करते हो, आपका मक्का है, पोटैटो है, राइट है, इस तरह की सोयाबीन है, शुगर केन है। लेकिन यहाँ पे फूड वर्सेस फ्यूल का एक बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट आता है। दूसरा होता है आपका जनरेशन टू, यहाँ पे जो नॉन फ्यूल वाले food crops, sorry non food वाले जो आपके फूड क्रॉप्स हैं वहाँ से जो है बायोफ्यूल को जनरेट किया जाता है। जैसे आपके बेसिकली वुड हो सकते हैं, एग्रीकल्चर रेसिड्यू हो सकता है, फॉरेस्ट्री वेस्ट हो सकता है, कुछ ऑर्गेनिक वेस्ट हो सकता है। यहाँ पे बायोकेमिकल और थर्मोकेमिकल मेथड्स का जो है यूज़ किया जाता है बायोफ्यूल को सिंथेसाइज करने के लिए। देन यहाँ पे देखो जनरेशन थर्ड आता है, जब आप माइक्रोब्स का फॉर एग्जांपल एल्गी का यूज़ करके बायोफ्यूल बनाते हो तो जनरेशन थर्ड का होता है। एंड जनरेशन फोर्थ में भी आप यूज़ तो माइक्रोब्स ही कर रहे हो जो आपके माइक्रोबियल्स होते हैं, बट उनको आपने जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा उनकी यील्डिंग में चेंज कर दिया है, उनकी जो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी थी उसको ज़्यादा कर दिया है। और यहाँ पे बेसिकली आप क्या कर रहे हो, जेनेटिक इंजीनियरिंग का यूज़ करके कहीं ना कहीं जो आपका एक इनपुट वर्सेस आउटपुट है उसको बेटर कर रहे हो। तो जैसे आप देखोगे हाई यील्ड वाले जो है आप हाई लिपिड कंटेनिंग एल्गीज को यहाँ पर बनाते हो। This is one thing. तो फोर जनरेशन में जो बायोफ्यूल्स है आप उनको डिवाइड कर सकते हो। अब बायोफ्यूल्स के दो आपको पॉइंट पता होना चाहिए, गुड वन और द बैड वन। गुड हमें पता है इकोनॉमिकली अगर आप देखोगे, सॉरी एनवायरमेंटली ये सस्टेनेबल है, सॉलिड वेस्ट का मैनेजमेंट हो जाएगा, एनर्जी सिक्योरिटी मिलेगी, इकोनॉमिक बेनिफिट और अवेलेबिलिटी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मतलब ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि हम इनकी रिसोर्सेज को वापस से कल्टीवेट कर सकते हैं। थोड़ा सा बेसिकली बैड की तरफ देखते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो लो एफिशिएंसी है, यानी कि पर यूनिट आपको कितना हीट मिल रहा है, पर यूनिट कितना एनर्जी आप हार्नेस कर पा रहे हो, ये इनका कम होता है, ठीक है। तो वन थिंग लो एफिशिएंसी है। दूसरा फूड सिक्योरिटी, अगर आपके जो मेजर फूड क्रॉप्स हैं वो बायोफ्यूल के लिए कन्वर्ट हो जाएंगे तो हो सकता है कि जो फूड प्राइजेज हैं वो इन्फ्लेटेड हो जाएं। नेक्स्ट इसका पॉइंट आता है high cost of the production. देखो इनिशियली जब आप स्टार्ट करते हो बायोफ्यूल के प्लांट्स को तो प्रोडक्शन का कॉस्ट काफ़ी हाई है अगर हम बाकी फ्यूल्स के साथ कंपैरिजन करें तो, और वाटर रिसोर्सेज पर इसका इम्पैक्ट आता है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि जो बायोफ्यूल क्रॉप्स हैं, ठीक है जी, उनके लिए ना काफ़ी ज़्यादा वाटर रिक्वायर होता है, ठीक है जी। इस प्रोसेस में आपका काफ़ी ज़्यादा वाटर जाता है, तो पहले से वाटर क्राइसिस से जूझ रहे हैं और ज़्यादा वाटर यूज़ करेंगे तो यहाँ पे चैलेंज आते हैं, ठीक है। इसके अलावा गवर्नमेंट के कुछ इनिशिएटिव्स की बात करें तो हमारी अपने पास बायोफ्यूल पॉलिसी थी 2018 वाली, उसके बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा। उसमें कुछ अमेंडमेंट 2022 में किए गए थे, उनको मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तो ये देखना कि हमने पहले टारगेट रखा था कि हम डीजल पेट्रोल के अंदर 20% बायोएथेनॉल को मिक्स करेंगे, लेकिन फिर हमने इस टारगेट को एडवांस कर दिया, अब हमने इसको 25-26 कर दिया है। साथ में गवर्नमेंट ने ये कहा है कि और ज़्यादा फीड स्टॉक जो है, डाइवर्सिफाई तरह का जो फीड स्टॉक है उसको अलाउ किया गया बायोफ्यूल बनाने के लिए। एंड then third, जो हमारे पास एक नेशनल बायोफ्यूल कोऑर्डिनेशन कमेटी है, राइट है, इस कमेटी के अंदर मोर नंबर ऑफ मेंबर्स को जो है सरकार ने अलाउ किया है। यहाँ पे पॉलिसी है 18 वाली, इसको पढ़ लीजिएगा, लेकिन इसके साथ जो मैंने अमेंडमेंट बताया उनका ध्यान रखिए, ठीक है। This is clear. चलिए अपने लास्ट टॉपिक की बात करते हैं, एग्रो Ecology. लास्ट नहीं है, सेकंड लास्ट है। तो एग्रो Ecology की अगर बात करें तो देखो Ecology क्या है। Ecology कहीं ना कहीं जो आपके बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं उनके बीच का किस तरीके का एक इंटर रिलेशनशिप देखने के लिए मिलता है वो है। यानी कि जो आपके ऑर्गेनिजम्स हैं, जो आपके प्लांट्स हैं, जो आप ह्यूमंस हैं, सब कुछ एक तरीके से लिविंग ऑर्गेनिज्म की डेफिनेशन में आ जाएगा। इनका अपने इन्वायरमेंट के साथ किस तरह का एक रिलेशनशिप है, आपस में एक इंटर रिलेशनशिप क्या है, इसकी जब आप स्टडी करते हो तो Ecology आती है। तो Ecology का कॉन्सेप्ट अगर आप बेसिकली कहाँ पर लेकर चले जाते हो, एग्रीकल्चर में लेकर चले जाते हो, Ecology के प्रिंसिपल्स को अगर आप एग्रीकल्चर में इंप्लीमेंट करते हो तो एग्रो Ecology बन जाता है। देखो थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा समझना, समझते हैं। पहली बात तो ये एक बात करते हैं कि एग्रो Ecology ज़रूरी क्यों है, है ना, एक अल्टरनेटिव ये किस चीज़ का है। तो अगर आप देखोगे अभी हम जिस तरह की एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को लेकर चल रहे हैं उसमें से अधिकतर अनसाइंटिफिक है, आज के टाइम पर जिस तरीके से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जो वेदर पैटर्न्स चेंज हुए हैं, जो वाटर साइकिल चेंज हुआ है, वो उसके अकॉर्डिंग नहीं है, वो काफ़ी पहले डेवलप हुए थे, तो उनमें हमें चेंज करना होगा। तो देखा जाए तो आज के टाइम पे हमारा जो फूड सिस्टम है वो मल्टीपल क्राइसिस को फेस कर रहा है। फ्लडिंग हो, सॉइल का डिग्रेडेशन हो, बायोडाइवर्सिटी कोलैप्स हो, माल न्यूट्रिशन हो, या फिर बेसिकली ऑब्सिटी, यानी कि हमारी जो फसलें हैं वो या तो उतनी ज़्यादा न्यूट्रिशियस नहीं रही हैं या फिर उनमें हम इतना ज़्यादा पेस्टिसाइड वगैरह का यूज़ कर रहे हैं कि ह्यूमन हेल्थ पे जो है उसका असर देखने को मिल रहा है। वहीं दूसरी ओर आज के टाइम पे जो हम इंटेंसिव फार्मिंग सिस्टम बेसिकली लेकर चल रहे हैं वो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज को कहीं ना कहीं एग्जॉस्ट करते हैं। तो हम शॉर्ट टर्म में सोचते हैं कि कितना ज़्यादा यील्ड मिल जाए, लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो उनमें एक इन्वायरमेंटल कॉस्ट ज़्यादा इन्वॉल्व है, राइट है, ये समझने की बात है। तो अब क्या करना चाहिए? तो एग्रीकल्चर तो हमारा बेस है, तो हमें एग्रीकल्चर की उन कॉन्सेप्ट्स की तरफ ट्रांजिशन करना होगा जो इस बदलते हुए क्लाइमेट के साथ मोस्ट सूटेबल है, जैसे आपका एग्रो Ecology. तो देखो एग्रो Ecology ऐसी फार्मिंग प्रैक्टिसेस को अप्लाई करने की बात करता है जिसमें तीन प्रिंसिपल्स इन्वॉल्व रहते हैं। पहला है मिटिगेट क्लाइमेट चेंज। आप ऐसी फसलों को चुनो जो कि ड्रॉट रेजिस्टेंस हो, आप ऐसी फसलों को चुनो जो बढ़ती हुई गर्मी के साथ भी अपनी न्यूट्रिशनल जो क्वालिटी है उसको मेंटेन कर पे, कर पाए। आप लेस वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स को चुनो, राइट है। Work with the wild life, हमें यहाँ पे क्या करना है, एक मिक्स्ड फार्मिंग सिस्टम को लेकर चलना है। आपका जो लाइव स्टॉक है और जो बेसिकली आपकी एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ है उनको एक साथ लेकर चलिए। यहाँ पे आपको अपना जो फार्मिंग है और जो वाइल्ड लाइफ है एंड साथ में जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि आपके जो डोमेस्टिक लाइव स्टॉक्स हैं इनको एक अप्रोच से लेकर साथ चलिए। देखो कई बार क्या होता है कि एग्रीकल्चर के लिए जब हम लैंड को एक्सपेंड कर रहे होते हैं तो हम अपने जंगलों को, फॉरेस्ट एरिया को कट कर देते हैं, तो वाइल्ड लाइफ पर इसका एक असर देखने को मिलेगा, बट उनको और एग्रीकल्चर को साथ लेके चलना है, ठीक है। Then put farmers in the communities in the driving seat. देखो फार्मर्स को हमें ड्राइविंग सीट पे रखना होगा because they know better local climate को, they know better about the local varieties of the seeds, they know better about the traditional methods of the agriculture, ठीक है। तो उनको हमने क्या है यहाँ पे ड्राइविंग सीट पे लेके चलना होगा, क्योंकि एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को जो अडॉप्ट करना है वो भी फार्मर्स को ही करना है, एग्रीकल्चर में जो ट्रांजिशन लेके आना है वो भी फार्मर्स को ही करना है, तो आपको इनको साथ लेकर जो है यहाँ पे चलना होगा। तो ये कुछ प्रिंसिपल्स हैं जो एग्रो बेसिकली Ecology के साथ चलते हैं, जो हमारे एग्रीकल्चर सिस्टम को मोर सस्टेन बनाने के लिए बात करते हैं, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। लास्ट का टॉपिक है, छोटा सा है, वाटर स्टोरेज इन इंडिया। तो देखो अभी हमारी सेंट्रल वाटर कमीशन की एक रिपोर्ट आई है कि भारत में जो 150 मेजर रिजर्वायर्स हैं उनके अंदर अगर हम पानी की बात करें तो लास्ट ईयर से अगर हम कंपैरिजन करें तो काफ़ी कम है। यहाँ पे बताया गया है कि सिर्फ लास्ट ईयर से ही नहीं, अगर हम पिछले 10 सालों का एवरेज पीरियड भी अगर देख लें तो वाटर उससे भी कम है। तो भारत के अंदर वाटर क्राइसिस एक्चुअली में एक रियलिटी बनता जा रहा है। Trust me, please save water, right. अब यहाँ पे देखो बताया गया है कि भारत में होता क्या है। By the end of September जो मानसून का वाटर होता है वो हमारे यहाँ पे रिजर्वायर्स को फिल कर देता है। फिर जब सर्दी आती है और रबी की क्रॉप का टाइम होता है तो उस वाटर को हम इरिगेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ करते हैं। वही वाटर कुछ ग्राउंड वाटर में भी सीप इन हो जाता है तो ड्रिंकिंग वाटर के लिए भी यूटिलाइज होता है। बट अगर अभी आप देखोगे अगस्त में बारिश बिल्कुल भी नहीं हुई, 21 ऑफ September का टाइम पे न्यूज़ आया था और रिजर्वायर्स के अंदर जो वाटर का लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। अगर आप देखोगे जो पंजाब, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, जो कि हमारे बेसिकली एग्रेरियन स्टेट्स हैं, कृषि संबंधित अर्थव्यवस्था वाले जो स्टेट है, यहाँ पे जो वाटर है वो नॉर्मल लेवल से भी ज़्यादा कम है। वहीं अगर हम आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटका और केरला की बात करें तो यहाँ पे तो जो वाटर का लेवल आपको 61%, 53% भी जो है कम देखने के लिए मिल जाएगा। तो हाईएस्ट डिपार्चर एक नॉर्मली कितना वाटर होना चाहिए था और अब कितना है, इसमें यहाँ पर जो है देखने को मिल रहा है। कहीं ना कहीं इस टॉपिक को आप इंडिया के एग्रीवेट होते वाटर क्राइसिस के साथ लिंक कर सकते हो। सेंट्रल वाटर कमीशन का रिपोर्ट था, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डिस्कशन एंड होता है। आई होप कि आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा, काफ़ी सारी गुड इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंची होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आया प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। एंड येस, अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगी। जाने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ, P2I बैच में थर्टीएथ ऑफ September को एडमिशन बंद हो रहे हैं, नहीं लिया है तो प्लीज़ ले लीजिएगा। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए यूज़ कीजिएगा faculty code Prachi live. Here is my Telegram channel UPSC with Prachi. कोई भी डाउट पूछना चाहते हैं, बैच के बारे में कुछ डिस्कस करना चाहते हैं, पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, आप मुझे यहाँ पर मिल सकते हैं। अपना बेहद ध्यान रखिएगा। जल्द मिलूंगी science and technology weekly current affair की वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much everyone. जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।